हेलो फ्यूचर डॉक्टर्स, NTA ने अब NEET 2021 के Admit Card पब्लिश कर दिए हैं और जब से Admit Card पब्लिश हुआ कुछ बच्चों का तो एग्जाम को लेके एक्साइटमेंट और कॉन्फिडेंस बढ़ गया है, लेकिन कुछ बच्चों को Admit Card के साथ कंफ्यूजन भी बढ़ गया है। क्यों? क्योंकि आजकल नीट Admit Card के साथ इतने इंस्ट्रक्शंस आने लग गए तो हमें भी video बना के समझाना पड़ता है कि आपको Admit Card को प्रिंट कैसे करना है, साथ क्या लेकर जाना है। और जैसे और भी डाउट्स हैं बच्चों को, जैसे कि सर मेरा रिपोर्टिंग टाइम 11 AM है तो क्या मुझे 11 AM ही जाना है या मैं 1:30 तक जा सकता हूँ? किसी का टाइम 11:30 तो बोल रहा है सर 11:30 ही पहुँच के बैठना है क्या? ये सब हम इसमें डिस्कस करेंगे। फिर जैसे self-declaration form आपने फिलअप किया होगा जब Admit Card download करने से पहले, उसमें कोई बच्चा बोल रहा है सर मैंने फर्स्ट ऑप्शन में ये कर दिया, सेकंड में यस कर दिया, तो वही हम देखेंगे कुछ उससे गड़बड़ हो सकता है या नहीं हो सकता। इस video में हम वही डिस्कस करने वाले हैं। यहाँ मेरे पास एक Admit Card है। अब आप बोलोगे सर Admit Card कहाँ से ले आए? मैंने एक फॉर्म फिलअप किया था देखने के लिए कि NTA कितने इंस्ट्रक्शंस को फॉलो करता है, तो मैंने सब गलत भरा। Admit Card जो फोटो का वाइट बैकग्राउंड होना चाहिए वो ब्लैक किया, post card size photo four by six inch होना चाहिए मैंने थ्री बाई फाइव इंच लिया, और लेफ्ट हैंड की जगह राइट हैंड किया, लेकिन स्टिल मेरे पास Admit Card है। तो मैंने बच्चों को भी बोला था यदि आपसे कोई गलती हो गई है तो आपका Admit Card आ जाएगा, टेंशन लेने की नीड नहीं है। तो देखो आया भी होगा आपके पास Admit Card. तो यहाँ सब कुछ प्रैक्टिकल किया जाता है, ऐसा नहीं है। और देखो अब देखते हैं आगे इंस्ट्रक्शंस और ये सब डिस्कस करते हैं। यहाँ देखो roll number, application number, name. यहाँ पे यदि आपको कोई मिस्टेक है तो आप NTA में मेल कर सकते हो, कॉल कर सकते हो और बता सकते हो कि सर ये ये गलती है, तो हो सकता है आपको न्यू Admit Card मिल जाए। उसका मुझे कंफर्मेशन नहीं है, स्टिल आप उनको बता दो ये ऐसा इश्यू, वो बता देंगे आपको क्या सोल्यूशन है। ठीक है। नेक्स्ट जो सबसे बड़ा प्रॉब्लम है वो है रिपोर्टिंग टाइम। यहाँ देखो रिपोर्टिंग टाइम मेरा वन पी एम है। आप लोगों में हो सकता है किसी का 11 AM हो, हो सकता है 11:30 AM हो। तो कुछ बच्चों को डाउट है कि सर हम 11 AM जाके बैठ जाएं क्या, क्या करें, मतलब एग्जैक्ट 11 AM नहीं पहुंचे तो एडमिशन नहीं मिलेगा क्या? देखो आप 1:30 से पहले, क्या बोल रहा हूँ, 1:30 PM से पहले यदि आप पहुंच गए, आपका रिपोर्टिंग टाइम 9 बजे था, 10 बजे था, 11 बजे था, 12 बजे था, कुछ भी हो, आपको एडमिशन मिल जाएगा। लेकिन जैसे मुस्लिम है, सिख है, जो कस्टमरी ड्रेस वाले हैं, वो बच्चे ट्राई करें 12:30 तक पहुंच जाए ताकि आपकी प्रॉपर चेकिंग हो जाए और अच्छे से एंट्री मिल जाए, ना तो आपको हड़बड़ होगी और ना ही वहाँ पे। ये जो रिपोर्टिंग टाइम दिया गया है ना, ये कोविड गाइडलाइन को फॉलो करते हुए दिया गया है ताकि वहाँ पे प्रॉपर चेकिंग हो जाए और आपकी एक सेफ्टी मेंटेन रहे। तो आपको ये नहीं सोचना कि 11 AM पे नहीं पहुंचे तो आपको एडमिशन ही नहीं मिलेगा, मिल जाएगा। 1:30 से पहले पहुंच जाना, आराम से खा पी के अच्छे से जाना, ठीक है। नेक्स्ट है भाई, इसमें देखो यहाँ पे आपका test name, centre name, city name, ये सब कुछ दिया हुआ है, टाइमिंग दिया हुआ है, ये आपको पता ही है। एक बार देखो एग्जाम में यदि आप टाइम से पहुंच जाते हो तो वहाँ पे आप प्रॉपरली देख लेते हो, यहाँ मेरा examination center है, यहाँ पे ये है, तो आपको अगले दिन है ना थोड़ा ईजी हो जाता है। तो आप एक बार चेक कर सकते हो, अदरवाइज देख लेना, जो अवेयर होंगे उनको कोई प्रॉब्लम है नहीं यदि आप उसी सिटी में हो तो। नेक्स्ट देखो ये वाला है self-declaration form. यहाँ पे कई बच्चों को प्रॉब्लम था। इसमें देखो ये कोविड से रिलेटेड इंस्ट्रक्शंस हैं।
इसमें आपको बताना है कि लास्ट 14 डेज में आपको कोई ऐसा सिम्टम था क्या, फीवर, कफ, ब्रेथलेसनेस, बॉडी एक, मतलब इनमें आपको था तो आप यस कर देना और नहीं था तो टिक खाली छोड़ देना। अब ये इसलिए दिया गया है, यदि आपको इनमें से कोई सिम्टम होगा तो आपको एक अलग रूम में बैठा दिया जाएगा। कुछ बच्चों को ये लग रहा है कि मुझे कफ थी तो मुझे एग्जाम में एंट्री नहीं मिलेगी, ऐसा नहीं है, आपको बस अलग रूम में बैठा के एग्जाम कंडक्ट करवाया जाएगा और ऐसा मत सोचना कि एग्जाम में घुसने ही नहीं दिया जाएगा, आपका एग्जाम प्रॉपर होगा, टेंशन मत लेना, ठीक है। नेक्स्ट है B form, be in close contact with the confirm case of, मतलब आप लास्ट 14 डेज में किसी कोविड पेशेंट के कॉन्टैक्ट में थे या नहीं, यदि थे तो यहाँ पे टिक कर दो और यदि नहीं थे तो इस वाले पे टिक कर दो। बस ये ए और बी, मतलब बी और सी, बस इतना ही है। इसी में बच्चों को यस और नो में कंफ्यूजन हो रहा था। ऑनलाइन में आपने कुछ भी फिलअप कर दिया ना, कोई प्रॉब्लम नहीं है, यहाँ पे सही से करना। यदि आप कॉन्टैक्ट में थे यस करके जाना और नहीं थे तो इस वाले पे कर देना, ठीक है। सेकंड वाला ऑप्शन ये है। ट्रैवल द फॉलोइंग सिटी, मतलब लास्ट 14 डेज में आपने कहाँ कहाँ में ट्रैवल किया। जैसे मान लीजिए मैं हरियाणा में रहता हूँ और मेरा examination center हैदराबाद आ गया, तो मैं क्या करूँगा, पहले दिल्ली जाऊँगा तो यहाँ पे दिल्ली आ जाएगा, उसके बाद क्या होगा, हैदराबाद जाऊँगा तो ये आ जाएगा। और लास्ट 14 डेज में कहीं और मैंने विजिट किया, मान लीजिए मैं कोटा गया था और फिर मैं दिल्ली गया और फिर हैदराबाद गया, तो यहाँ पे कोटा भी आ जाता। तो ये फिलअप करना है। जो बच्चा ऑलरेडी हैदराबाद में था उसको यहाँ पे कुछ फिल नहीं करना, बस ओनली हैदराबाद लिख देंगे। डेट ऑफ अराइवल, यदि आप 11 सितंबर को पहुंचे तो 11 कर दो, 10 को पहुंचे तो 10 कर दो, बस इतना सा है। नेक्स्ट पॉइंट है, ये वाला इंपॉर्टेंट है, यहाँ पे देखो इंस्ट्रक्शंस में फिल करना कैंडिडेट्स फोटो। यहाँ पे कैंडिडेट की वही फोटो लगेगी जो आपने एप्लीकेशन फॉर्म में डाली थी, मतलब जो आपके यहाँ पे लगी हुई है Admit Card वाली, यही फोटो का प्रिंट फॉर्म लगेगा। हमने जब एप्लीकेशन फॉर्म फिलअप किया था उस टाइम बोला भी था कि 7 टू 8 फोटो आप प्रिंट करके रखना। इसी तरह से वे यहाँ भी काम आएंगे, अटेंडेंस शीट में भी काम आएंगे और काउंसलिंग में भी काम आएंगे। तो यहाँ पे ये फोटो अपने को घर से लगा के जाना है, ठीक है, घर से लगा लेना अपनी पासपोर्ट साइज है, क्या है ये, पासपोर्ट साइज फोटो है, ये याद रखना, ठीक है। नेक्स्ट भाई, कैंडिडेट्स लेफ्ट हैंड थंब, याद रखना ये है लेफ्ट हैंड थंब, क्या है, लेफ्ट हैंड थंब, ठीक है। कहाँ लगेगा, इन प्रेजेंस ऑफ इन्विजिलेटर, घर से नहीं लगा के जाना, इन्विजिलेटर के सामने लगेगा। नेक्स्ट है कैंडिडेट्स पेरेंट्स सिग्नेचर, यहाँ भी बच्चों को डाउट है, बच्चा बोल रहा है सर मैं दिल्ली में कोचिंग करता हूँ लेकिन मेरे पेरेंट्स पटना में रहते हैं, अब मैं क्या करूँ। आप है ना कुछ मत करो, खुद से साइन मार दो जो भी आपके पेरेंट्स के नाम है, ठीक है। या ऐसा मत करना कि दिल्ली से ट्रेन बुक किया फिर पटना गए, पटना मम्मी पापा के Admit Card में साइन करवाए और फिर वापस आ रहे हो, ऐसा नहीं। या कोई गार्जियन है आसपास है उनसे साइन करवा के आप टेंशन फ्री हो जाओ खुद से, मतलब ऐसा मत करना कि कहीं मतलब बिल्कुल पेरेंट्स का ही करवाने जा रहे हो। यदि आपके मम्मी पापा साथ में है तो टेंशन ही नहीं, करवा लो उनसे sign. Candidate signature to be signed on the day of examination, यहाँ पे आपके साइन होंगे जैसा आपने एप्लीकेशन फॉर्म के टाइम किया था, और ये भी कहाँ होंगे, इन्विजिलेटर के सामने। तो ये वाली इन्फॉर्मेशन हो गई। आगे जा, अब undertaking has to be filled, ये सब लिखा हुआ, कोई टेंशन नहीं है। ये हो गया हमारा पेज 1। अब पेज 2 पे क्या है, ये वाला है परफॉर्मा, इस पे क्या लगाना है आपको, Post Card Size photo लगाना है। क्या लगाना है, Post Card Size. इसका साइज क्या है, फोर बाई सिक्स इंच, क्या है, फोर बाई सिक्स इंच। अब कुछ लोगों ने क्या किया, सेवन एट डेज पहले ही Admit Card की वीडियोस डाल दी, बता दिया कि हाँ ये ले जाना वो ले जाना। ना तो उन्होंने self-declaration form की बात करी, ना उन्होंने Post Card Size Photo की बात करी, ना उन्होंने पोस्ट पासपोर्ट साइज फोटो लगेगा अटेंडेंस शीट में उसकी बात करी। बस वीडियोस में व्यूज आ जाए, एक लाख व्यूज हो भी गए हैं, कितने लोगों को मिसगाइड कर दिया उनको खुद समझ नहीं आता है। तो आप ये देखा करो कि कंफर्म इन्फॉर्मेशन कहाँ पे मिलती है। तो मैं उनसे भी रिक्वेस्ट करता हूँ कि जब तक Admit Card, जब तक आपके पास श्योर शॉट इन्फॉर्मेशन नहीं है तब तक video अपलोड मत करो, बच्चों को मिसगाइड मत करो। यदि एग्जाम सेंटर पे उनके साथ गड़बड़ होगी, आपको नहीं पता क्या होगा, बोल देते हैं, बना देते हैं कुछ भी video, ठीक है। तो यहाँ Post Card Size Photo लगेगा, फोर बाई सिक्स इंच का होगा। अब इस पे है ना साइन होंगे, आपके साइन होंगे लेफ्ट साइड। मान लीजिए Vikas का Admit Card है तो Vikas के साइन इस साइड होंगे और इन्विजिलेटर के साइन राइट साइड होंगे। मान लीजिए सुनील सर हमारे इन्विजिलेटर है तो उनके साइन ऐसे होंगे राइट साइड, आधा इस पे होगा आधा बाहर होगा, ऐसे ही कैंडिडेट का होगा, ये ध्यान रखना, ठीक है। ये कहाँ पे होंगे, इन्विजिलेटर के सामने ही होंगे, ऐसा घर से नहीं करके जाना, ठीक है। ये हो गया आपका Post Card Size Photo। फिर डेट ऑफ एग्जामिनेशन वही सब आ गया। नेक्स्ट फिर आ गए सिग्नेचर ऑफ इन्विजिलेटर, यहाँ पे इन्विजिलेटर साइन कर देंगे। कैसे करेंगे, ये जैसे सुनील लाइन है ऐसे मार देंगे साइन, और आपके साइन फिर से होंगे यहाँ पे, क्या होगा, फिर से आपको साइन करना है, Vikas है तो Vikas कर दीजिए। प्रेजेंस ऑफ इन्विजिलेटर, घर से नहीं करके जाना, कहाँ पे होंगे, इन्विजिलेटर के सामने, ठीक है। ये हो गया। इंस्ट्रक्शंस फॉर कैंडिडेट ये आ गए, हमने सब डिस्कस कर ही लिया। आगे फिर क्या है, important instructions for the candidate, ये सारी इंस्ट्रक्शंस लिखी हुई हैं। आपको Admit Card के साथ क्या लेके जाना है, कैसा आपका एडमिट का मतलब आईडी प्रूफ होना चाहिए, आपको कितने फोटो लेके जाना है। तो उसके लिए मैंने एक स्लाइड बनाई है, वो मैं स्लाइड के थ्रू बता देता हूँ, इतनी पढ़ना डिफिकल्ट हो जाएगा यहाँ पे। तो इसमें देखो कुछ नहीं है, आपको ये चीज़ें लेके जानी है। First admit card, second proforma, कौन से वाला, self-declaration form था जिसमें, और Post Card Size Photo था। थर्ड पासपोर्ट साइज फोटो बताऊंगा अभी डिटेल में, original ID, PWD certificate. Next यहां देखो Admit Card के साथ आपको क्या करना है। Admit Card कुछ बच्चों को डाउट आ जाता है कि सर कलरफुल लेके जाऊं या ब्लैक एंड व्हाइट लेके जाऊं। आप कैसा भी ले जाओ, कुछ फर्क नहीं पड़ेगा, कहीं लिखा हुआ नहीं है कि कलरफुल लेके जाना है, आपका जैसा मन करे वैसा लेके जाओ, ठीक है। इसके ऊपर क्या करना है, एक पासपोर्ट साइज फोटो लगानी है, मैं पहले भी बता चुका हूं, ठीक है। दूसरा पासपोर्ट साइज फोटो आपको एक लेके जाना है, कम से कम एक, क्या है, कम से कम एक लेके जाना है। क्यों? क्योंकि ये जो पासपोर्ट साइज फोटो लगेगा वो आपके वहां जो अटेंडेंस शीट होगी वहां लगेगा, ठीक है। एक एक्स्ट्रा फोटो आप साथ में लेके जाना अटेंडेंस शीट के लिए, ध्यान रखना। बहुत सारे बच्चे इस फोटो को भूल जाते हैं। यदि कोई पेरेंट्स भी video देख रहा है तो आप भी इसको रिमाइंड करना। ये गलती बहुत बच्चे करते हैं, फिर वो भागते फिरते हैं, इधर प्रिंट करा लूँ उधर प्रिंट करा लूँ, कोई शॉप है क्या, तो ये गलती मत करना भाई, ये बहुत बच्चे कर देते हैं इसको, बिल्कुल रिमाइंड करके जाना इसको। नेक्स्ट है प्रोफॉर्मा। प्रोफॉर्मा की बात हमने ऑलमोस्ट डिटेल में कर ही लिया। self-declaration form साथ में लगेगा और Post Card Size Photo लगेगा फोर इंच बाई सिक्स इंच। एक बार फिर से रिमाइंड करा देता हूँ, four, four inch by six inch, और वही जो एप्लीकेशन फॉर्म में अपलोड किया था। नेक्स्ट है इसमें आईडी प्रूफ, ये भी इंपॉर्टेंट है। इसमें कई बच्चे क्या करते हैं, फ़ोन में ले जाएंगे, फ़ोन तो अलाउड ही नहीं है अब, चलो वो तो खत्म हो गया। दूसरा क्या करते हैं, वो अपना जीरोक्स ले जाते हैं। जीरोक्स नहीं चलेगा। क्या बोला? जीरोक्स नहीं चलेगा। आपको यहाँ देखो इंपॉर्टेंट है ये सबसे, ओरिजिनल लेके जाना है। क्या लेके जाना है? ओरिजिनल फॉर्मेट में। आधार कार्ड हो सकता है, आपके पास पैन कार्ड है, पैन कार्ड ले जाओ। गाड़ी वाड़ी चलाते हो, ड्राइविंग लाइसेंस ले जाओ। वोटर यदि कभी बन गया है तो वोटर आईडी ले जाओ, अठारह इक्कीस साल वाले जिनका हो गया है। पासपोर्ट है यदि किसी के पास, कोई विदेश विदेश में घूमता फिरता है, वो पासपोर्ट ले जाओ। यदि आपने ट्वेल्थ क्लास के एग्जाम दिए थे और आपके पास Admit Card है तो ये भी आप वहाँ पे दिखा सकते हो। याद रखना क्या है, ट्वेल्थ क्लास का Admit Card. और राशन कार्ड है, ये भी आप ले जा सकते हो। राशन कार्ड भी लोगों के पास होते हैं, लेकिन क्यों पिक करना, सिंपल आधार कार्ड ले जाओ, कुछ भी टेंशन नहीं है। नेक्स्ट है भाई पीडब्ल्यूडी कैंडिडेट। कुछ जो पीडब्ल्यूडी कैंडिडेट कैटेगरी में आते हैं उनको ये सर्टिफिकेट लेके जाना है। यदि आप नहीं लेके जाओगे तो एंट्री नहीं मिलेगी। ये सबके लिए नहीं है, यहाँ लिखा हुआ है if applicable, मतलब जिन लोगों ने एप्लीकेशन फॉर्म के टाइम ये लगाया था, ठीक है, उनको लेके जाना है। नेक्स्ट स्क्राइब रिलेटेड डॉक्यूमेंट होगा। स्क्राइब स्क्राइब मतलब कुछ बच्चों का जैसे दिखता नहीं है, उनको चाहिए होते हैं स्क्राइब, तो जिसपे जिन्होंने एप्लीकेशन फॉर्म में डाला था कि मुझे नीड है, वो अपने डॉक्यूमेंट साथ में ले जा सकते हैं। तो ये जितनी भी इंफॉर्मेशन थी रिपीट कर देता हूँ। Admit Card, उसके ऊपर लगा हुआ एक पासपोर्ट साइज फोटो, एक पासपोर्ट साइज फोटो अलग से अटेंडेंस शीट के लिए। तीसरा self-declaration form को अच्छे से फिलअप करना है और Post Card Size Photo उसके ऊपर चिपका के लेके जाना है। बाकी पीडब्ल्यूडी कैंडिडेट और स्क्राइब रिलेटेड डॉक्यूमेंट भी आप साथ में अप्लीकेबल है तो ले जा सकते हो। दूसरा एक जो ओरिजिनल आईडी, वो कुछ भी हो सकता है, Aadhaar card, PAN card, twelfth class का Admit Card, वोटर कार्ड, जो भी हो आपके पास, डीएल, वो लेके जाना। और इसके साथ यदि वाटर बॉटल है वो ले जा सकते हो। कुछ कुछ आइटम्स हमारे नहीं ले जा सकते, जैसे मोबाइल फ़ोन, अपना पेन और ब्लूटूथ ईयरफोन, ये अलाउड वहाँ पे नहीं है। और क्या क्या अलाउड नहीं है या आपका Dress code क्या है, वो सब हम Next Video में डिस्कस करेंगे और बहुत डिटेल में बताएंगे कि आपकी टी शर्ट पहन सकते हो नहीं, जीन्स पहन सकते हो या नहीं, उसमें भी बच्चों को डाउट्स है, वो भी एक video में क्लियर कर देंगे। और इस Admit Card में फोर पेज हैं, आपको चार के चार पेज प्रिंट करके लेके जाने हैं। और आपको मैं रिक्वेस्ट करता हूं, आपको जहां video में सही इन्फॉर्मेशन मिलती है ना वहीं देखा करो। जो लोगों ने video बना के डाल दी है, Admit Card आया नहीं है उससे पहले video डाल दी, मुझे समझ नहीं आता वो डालते कैसे हैं। तो आप उनको बताया करो कि सर इंस्ट्रक्शन हमें कम से कम सही दिया करो, पढ़ाई लिखाई में तो जो आप देते हो ठीक है, कम से कम ये तो सही दो, ठीक है। और इस video में कोई डाउट है अभी भी कमेंट करके आप पूछ सकते हो। आपके Admit Card में कुछ भी मिस्टेक है तो आप NTA को फ़ोन करो और उनको मेल करो, उनको बताओ कि ये मेरे साथ है, वो आपको बता देंगे, या तो आपको एफिडेविट लगवा देंगे, जो भी होगा वो मतलब आपको बता देंगे। आपको घबराना नहीं है, आपका Admit Card आ गया है तो एग्जाम होने से रोक नहीं सकता कोई, ठीक है। Video आपको अच्छा लगा तो इसको लाइक करो, अपने फ्रेंड के साथ शेयर करो, और चैनल सब्सक्राइब अभी तक नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब करो। और कल ऑर्गेनिक की क्लास होने वाली है इलेवन थर्टी पर, सिक्सटी मोस्ट एक्सपेक्टेड क्वेश्चन आपको कराए जाएंगे और साथ में एनसीईआरटी का रिवीजन कराया जाएगा। क्यों?
ऑर्गेनिक में डायरेक्ट लाइन एनसीईआरटी से आती है, तो जिन बच्चों को ऑर्गेनिक का रिवीजन करना है या 60 मोस्ट एक्सपेक्टेड क्वेश्चन पढ़ने हैं वो कल 11:30 एम पर लाइव क्लास देख सकता है। और कोई डाउट है कमेंट करो और चैनल को सब्सक्राइब करो। Thank you very much.